मोच से लड़कर बने मेरतन धावाक मेजर डीपी सिंग इंडियन गी लेडर नर 15 जुलाई 1990 भारत पाकिस्तान कारगिल युद्ध हिमाले के युद्ध चेतर में मेजर देवेंदर पाल सिंग दुस्मनू से लड़ते हुए बुरी तरह घायल हो चुके थे एक तोप का गोला उनके नजदीक आफटा उन्हें नजदीक की फोजी चिकितसाले लाया गया जहां उन्हें वरत घोसित कर दिया गया लेकिन 25 बर्स का वो नौजमान से ने मरने को तयार नहीं था जब उन्हें नजदीक की मुर्दागर ले जाया गया तो एक अन्य चिकितसक ने देखा कि अभी तक उनकी सांसी चल रही हैं मोटार बंके इतने नजदीक से फटने के बाद भी किसी भी सामानी विक्ती का बचना नामों के जैस्ता था लेकिन देविंदर पाल सेंग कोई सामानी विक्ती नहीं थे वे मौत से लड़ने को तयार पाल सेंग की अंतर्णियां खुली हुई थी चिकतसकों के पास अंतर्णियां काटने के अलावा कोई चारा नहीं था उन्हें बचाने के लिये उनका एक प्यार भी काटना पड़ा नेकिन किसी भी कीमत पर मेज़र बनने को तयार नहीं थे मेज़र न इस हाथसे में ना अपना एक पैर्क होया, बलकि बे कई तरहें की सारी रिक चोंटों और समस्याओं से घर चुके थे, उनकी सुनने की छमता कम हो चुकी थी, उनकी पेट का कई बाराओ प्रसन हो चुका था, आज इतने बरसों के बाद भी बंके 40 टुकडे, उनके स्रीर के अलग अलग भागों में मौजूद हैं, जिसे निकाला नहीं जा सका, मेजर के इच्छा सकती और मजबूत एरादू से उनकी जान तो बच गई, लेकिन उन्हें अभी एक नया जीवन जीना था, उन्होंने निश्चे किया कि अब वो अपनी अपंगता के बारे में और नहीं सुचेंगे, उन्ह देविंद्र हर रोट सुबह 3 बज़े उठ जाती थे और अपनी प्रैक्टिस सुरू कर देते थे, कुछ महीनों की प्रैक्टिस के बाद देविंद्र 5 किलोमेटर तक चलने लग गए, कुछ समय बाद उनकी मेनत रंग लाई, और भी अपने कर्तिम पैर से मेराथन में सारी मिली, जो अधेक लचीले और दोडने के लिए बहतर थे, इस तरह धीरे धीरे उनकी दोडने की गती बढ़ती गई, और उन्होंने अपनी बिकलंगता को हरा दिया, 17 बर्च बाद आज देविंद्र भारत के एक सफल बलेड रनर और उनके नाम से दो बर्ले